Hello and welcome to PR Learning Lab. My name is Soumya और आज का वीडियो बहुत फन वीडियो होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको कुछ Famous Bollywood Dialogues के इंग्लिश ट्रांसलेशन के बारे में बताऊंगी कि उन हिंदी डायलॉग्स को हम इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो वो किस तरीके से हमें सुनाई देंगे। तो आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट डायलॉग है, जो आदमी लिमिट में रहता है वो जिंदगी भर लिमिट में ही रह जाता है। इसका ट्रांसलेशन हुआ, The man who stays within a limit always remains within a limit in life. जो इंसान हमेशा लिमिट में रहता है वो जिंदगी भर लिमिट में रह जाता है। ये डायलॉग है जन्नत का। जन्नत एक बहुत ही Famous Bollywood मूवी है। नेक्स्ट है मेरा पर्सनल फेवरेट। ये डायलॉग और ये मूवी एक्चुअली में बहुत अच्छी है और सबको देखनी चाहिए। सो द डायलॉग इज, मैं उड़ना चाहता हूँ, दौड़ना चाहता हूँ, गिरना भी चाहता हूँ, बस रुकना नहीं चाहता। इसका ट्रांसलेशन होगा, I want to fly, I want to run, I even want to fall, I just don't want to stop. मैं उड़ना चाहता हूँ, मैं दौड़ना चाहता हूँ, I even want to fall, मैं गिरना भी चाहता हूँ, I just don't want to stop, मैं बस रुकना नहीं चाहता। आई थिंक ये एक लेसन है जो सबको अपनी लाइफ में लेना चाहिए। आई थिंक ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा डायलॉग है और एक इंस्पिरेशनल लाइन भी है जो सबको अपनी लाइफ में फॉलो करनी चाहिए। नेक्स्ट, तो ये डायलॉग एक बहुत ही Famous Bollywood मूवी से है जो थोड़ी पुरानी है, लेकिन ये डायलॉग अभी तक सबके मुंह पर रहता है। ये डायलॉग है, ये डायलॉग है सनी देओल का। जब ये ढाई किलो का हाथ किसी पे पड़ता है तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। इसका ट्रांसलेशन बहुत फनी है, वो है when this 2.5 kg hand falls on a man, he doesn't rise, he dies. मुझे पर्सनली ये ट्रांसलेशन बहुत फनी लगता है। नेक्स्ट, जिनके अपने सपने पूरे नहीं होते ना, वो दूसरों के सपने पूरे करते हैं। ये डायलॉग है आवारापन का और ये भी एक बहुत ही ब्यूटीफुल डायलॉग है। इसका ट्रांसलेशन है those who don't fulfil their own dreams, जो अपने सपने पूरे नहीं करते, दे फुलफिल अदर्स ड्रीम्स, वो दूसरों के सपने पूरे करते हैं। It's a really beautiful dialogue. Next, ये फिल्म तो सबकी फेवरेट है, कोई मिल गया। ये तो सबने अपने बचपन में ज़रूर देखी होगी। ये डायलॉग इसी फिल्म से है। कंप्यूटर ने इंसान को नहीं बनाया है, इंसान ने कंप्यूटर को बनाया है। इसलिए जो दिमाग कर सकता है वो आपका कंप्यूटर नहीं कर सकता। Translation, the computer did not make humans. Computer ने इंसान को नहीं बनाया। The humans made the computer. Computer को इंसानों ने बनाया है। That's why what a mind can do, मतलब जो भी दिमाग कर सकता है, a computer can't. A computer can't मतलब कंप्यूटर नहीं कर सकता।
नेक्स्ट, ये डायलॉग भी एक बहुत ही फेमस मूवी से है और ये डायलॉग ऐसा है जो डेफिनेटली हमारे पेरेंट्स और इवन उनके भी पेरेंट्स को पता होगा। प्रेम नाम है मेरा, प्रेम चोपड़ा। इसका ट्रांसलेशन है love is my name, love Chopra. So ये भी काफ़ी फनी ट्रांसलेशन है और ये कोई मोटिवेशनल डायलॉग नहीं है, this is just for fun. Next, ये डायलॉग है हैप्पी न्यू ईयर मूवी से, ये अभी रिसेंटली आई थी and this dialogue is really nice. रोटी के बिना इंसान चार हफ्ते जी सकता है, पानी के बिना चार दिन और हवा के बिना शायद चार मिनट, लेकिन उम्मीद के बिना इंसान चार सेकंड भी नहीं जी सकता है। काफ़ी अच्छा डायलॉग है ये। इसका ट्रांसलेशन है A person can live for four weeks without food, four days without water and maybe four minutes without air, but a person cannot even live for four seconds without hope. So इस इतने लंबे से डायलॉग ने हमें यहाँ पर होप की इंपॉर्टेंस बताई है, that how important it is for all of us कि हम होप करना ना छोड़ें। नेक्स्ट, ये डायलॉग है ए बी सी डी से, एनीबडी कैन डांस। ये मूवी भी काफ़ी पुरानी नहीं है, रीसेंट मूवी है ये। सही डायरेक्शन में उठा हर कदम अपने आप में एक मंजिल है। After all life is all about the next step. Translation, every step that moves in the right direction is a goal in itself. After all life is all about the next step. ये काफ़ी अच्छा डायलॉग है और सबको ये चीज़ ज़रूर फॉलो करनी चाहिए। नेक्स्ट, ये डायलॉग भी सनी देओल का है और ये भी एक फनी डायलॉग है, काफ़ी फेमस डायलॉग है ये, सबको इसके बारे में पता होगा। तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिलती गई माय लॉर्ड, पर इंसाफ नहीं मिला। इसका ट्रांसलेशन है we have been getting dates on dates, dates on dates, dates on dates my lord, but no justice. Next, हिम्मत बताई नहीं दिखाई जाती है। ये डायलॉग है once upon a time in Mumbai, इसमें अजय देवगन ने लीड प्ले किया है। Translation, courage is not to be told, it is to be shown. It's a really nice dialogue. Next dialogue भी जन्नत से है, जो हारता है वो ही तो जीतने का मतलब जानता है। ये डायलॉग तो हम अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत बार बोलते भी हैं, कभी-कभी तो हमारे बड़े भी हमें ये आके सिखाते हैं। इसका ट्रांसलेशन है the one who loses is the one who knows the meaning of winning. Next dialogue ये सलमान खान का है and again it's a very famous dialogue, मुझ पर एक एहसान करना कि मुझ पर कोई एहसान ना करना। इसका ट्रांसलेशन है do me a favour that you will not do me any favour. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए and don't forget to subscribe to our channel. Thanks for watching.